डिमैट खाते और म्यूचुअल फंड से तीस तक जुड़वा ले नॉमिनी। सभी व्यक्तिगत डिमैट खाता धारकों और म्यूचुअल फंड निवेशकों के पास अपने उत्तराधिकारी अथवा नॉमिनी को नामित करने या एक घोषणा पत्र भरकर इससे बाहर निकलने का विकल्प चुनने के लिए 30 सितंबर तक का समय दिया गया है। ऐसा नहीं करने पर निवेशकों के डिमैट खातों और फोलियो को फ्रीज कर दिया जाएगा और वे अपने निवेश को निकाल नहीं पाएँगे। बाजार निवेशक बाजार नियामक सेबी के अनुसार यह आदेश नए और मौजूदा दोनों तरह के निवेशकों पर लागू होगा। यह कदम निवेशकों को अपनी संपत्ति को सुरक्षित रखने और उन्हें उनके कानूनी कानूनी अधिकारियों को सौंपने में मदद करने को उठाया गया है। जुलाई 2021 में सेबी ने सभी मौजूदा पात्र ट्रेडिंग और डिमैट खाता धारकों को 31 मार्च 2022 को या उससे पहले नामांकन का विकल्प प्रदान करने के लिए कहा था। बाद में इसे एक साल और बढ़ाकर 31 मार्च 2023 तक कर दिया गया है। कर दिया गया था दोस्तों। म्यूचुअल फंड यूनिट धारकों के संबंध में नियामक ने 15 जून 2022 को अपने परिपत्र में म्यूचुअल फंड ग्राहकों के लिए 1 अगस्त 2022 को या उसके बाद नामांकन से बाहर निकलने के लिए नामांकन विवरण या घोषणा करना अनिवार्य किया था। इसे 1 अक्टूबर 2022 तक, फिर मार्च 2023 तक बढ़ा दिया गया। बाजार भागीदारियों से मिले आग्रह के बाद फोलियो और डीमैट खातों को फ्रीज करने का प्रावधान 31 मार्च के बजाय 30 सितंबर से लागू करने का फैसला किया गया है।